देखिए, अगर आप लोगों ने ये वीडियो देख लिया ना तो आप लोगों को कोई और वीडियो नहीं देखना पड़ेगा एनालिसिस का। अगर आप लोगों को यकीन नहीं होता है तो प्रीवियस 10 दिन का जा कर के एनालिसिस का वीडियो आप लोग जा कर के देख सकते हैं। मैं 100% चैलेंज दे करके कहता हूं, अगर आप लोगों ने मेरा वीडियो देख लिया तो किसी और का वीडियो देखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप लोग देख सकते हैं बैंक निफ्टी का चार्ट है ये, और कल सेंसेक्स का भी एक्सपायरी है। हम सेंसेक्स का भी चार्ट देखेंगे, पहले हम यहाँ पर देखते हैं बैंक निफ्टी। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने आप लोगों को लेवल दिया था, मैंने कहा था ये वाला लेवल जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट लेवल है, जो कि लेवल था 42,700 का। मैंने यहाँ पर साफ-साफ कह दिया था अगर ये वाला लेवल टूटती है बैंक निफ्टी के अंदर तो आप लोगों को तगड़ा गिरावट देखने को मिल सकता है। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कितना बड़ा गिरावट देखने को मिला है। क्या मेरे कंडीशन को यहाँ पर बिल्कुल फुलफिल किया कि नहीं किया? अगर आप लोगों ने कल वाला एनालिसिस का वीडियो नहीं देखा है तो जाकर के देख सकते हैं। अब चलिए अब हम पहले देखते हैं वन डे का चार्ट। अब आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पर वन डे का चार्ट लगा दिया है और मैंने आप लोगों को कह दिया था ये वाला लेवल टूटती है जो कि लेवल था 42,700 का, तो आप लोगों को यहाँ पर तगड़ा गिरावट देखने को मिल सकता है। आप लोग देख सकते हैं इस लेवल के नीचे एक दिन का कैंडल यहाँ पर क्या की है, ब्रेकडाउन की है। आप लोग यहाँ पर क्लियर कट देख सकते हैं। इससे हमें यह इंडिकेशन मिल रहा है जो अब बैंक निफ्टी के अंदर तगड़ा गिरावट देखने को मिल सकता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कौन सा पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है, यहाँ पर आप लोग क्लियर कट देख सकते हैं। यहाँ पर जो ये पैटर्न है एम पैटर्न है और आप लोग देख सकते हैं इस लेवल को भी यहाँ पर क्या कर दिया, ब्रेक डाउन कर दिया। तो अभी आप लोगों को बिल्कुल भी अप साइड के तरफ नहीं भागना है, आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी बुलिश नहीं रहना है। अब चलिए अब हम इंट्राडे के बेस पर ट्रेड प्लान करते हैं, कल के दिन हमें कैसे ट्रेड सेटअप बनाना है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर OPTION TRADING TECHNICAL ANALYSIS में। तो फटाफट से लाइक कर दे, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूले, जरूर क्लिक कर लें। अब चलिए अब हम कल का ट्रेड प्लान कर लेते हैं। तो देखिए अब जो बैंक निफ्टी के अंदर इंपोर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल निकल के आ रही है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं 42,490 का। मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर जल्दबाजी के अंदर, हड़बड़ी के अंदर कॉल की एंट्री नहीं लेना है। यहाँ पर एंट्री कैसे लेना है, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला रेजिस्टेंस होगा बयालीस हजार सात सौ साठ का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन Bank Nifty इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेने के बाद और इस लेवल के ऊपर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और यहाँ पर एक बॉक्स पैटर्न बनाती है और उस बॉक्स पैटर्न को जब यहाँ पर ब्रेकआउट करती है तब आप लोगों को यहाँ पर कॉल की एंट्री लेना है। इससे पहले आप लोगों को यहाँ पर कॉल की एंट्री नहीं लेना है और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग जा सकते हैं। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, कंसोलिडेट करने के बाद जब यहाँ पर एक बॉक्स पैटर्न बनाएगी और उस बॉक्स पैटर्न को जब यहाँ पर ब्रेक डाउन करेगी तब आप लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन Bank Nifty यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर करना होगा वेट। फ्लैट खुलने के बाद जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी, जो कि लेवल निकल के आ रही है बयालीस हजार चार सौ नब्बे का, तब आप लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब जो Bank Nifty के अंदर इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल एक साइकोलॉजी का है बयालीस हजार पचास का। मान लीजिए अगर कल के दिन Bank Nifty इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर करना होगा वेट। यहाँ पर एंट्री कैसे लेना है, गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और बियरिश कैंडल के अंदर आप लोगों को स्ट्रेंथ दिखाई दे देती है तब आप लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा इकतालीस हजार सात सौ साठ का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन Bank Nifty यहाँ पर फ्लैट खुलने के बाद इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक डाउन कर देती है, जो कि लेवल है बयालीस हजार पचास का, तब आप लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं। ध्यान में रहे, अगर कल के दिन Bank Nifty इस जोन के अंदर कामकाज करती है, जो कि जोन है बयालीस हजार चार सौ नब्बे से लेकर के बयालीस हजार पचास तक का जो ये जोन है, ये क्या है, ये पूरा का पूरा ट्रैप जोन है। इस जोन के अंदर आप लोगों को कॉल और पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है, नहीं तो आप लोग यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंस सकते हो। अब आप लोग देख सकते हैं निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है ये। अब जो निफ्टी फिफ्टी के अंदर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल निकल के आ रही है अट्ठारह हजार नौ सौ साठ का। अब मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है और उसके बाद जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, जो कि लेवल है अट्ठारह हजार नौ सौ साठ का, तब आप लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला रेजिस्टेंस होगा हज़ार साठ का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है, जो कि लेवल है 18,960 का, अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर जल्दबाजी के अंदर कॉल की एंट्री नहीं लेना है। यहाँ पर एंट्री कैसे लेना है, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब जो निफ्टी फिफ्टी के अंदर इंपोर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल निकल के आ रही है 18,800 का। मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर जल्दबाजी के अंदर पुट की एंट्री नहीं लेना है। यहाँ पर एंट्री कैसे लेना है, गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे देती है आप लोगों को अच्छे से, तब आप लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा 18,720 का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी यहाँ पर फ्लैट खुलने के बाद इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, जो कि लेवल है 18,800 का, तब आप लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं। ध्यान में रहे, अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस जोन के अंदर ओपनिंग लेती है, जो कि जोन है 18,960 से लेकर के 18,800 तक का जो ये जोन है, ये क्या है, ये पूरा का पूरा ट्रैप जोन है। इस जोन के अंदर जब तक कामकाज करेगी निफ्टी फिफ्टी, आप लोगों को यहाँ पर कॉल और पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है, नहीं तो आप लोग यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंस सकते हो। अब आप लोग देख सकते हैं सेंसेक्स का चार्ट है ये, और कल सेंसेक्स का क्या है, एक्सपायरी है। अब जो सेंसेक्स के अंदर इंपोर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल निकल के आ रही है तिरसठ हजार पाँच सौ तीस का। मान लीजिए अगर कल के दिन सेंसेक्स इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर करना होगा वेट, क्योंकि ये एक साइकोलॉजी का लेवल है। यहाँ से आप लोगों को प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकता है। यहाँ पर कॉल की एंट्री कैसे लेना है, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला रेजिस्टेंस होगा तिरसठ हजार आठ सौ पचास का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं।
अब मान लीजिए अगर कल के दिन सेंसेक्स यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर करना होगा वेट। फ्लैट खुलने के बाद जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी जो कि लेवल है तिरसठ हजार पाँच सौ तीस का, तब आप लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब जो सेंसेक्स के अंदर इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल निकल के आ रही है तिरसठ हजार का, जो कि एक साइकोलॉजी का भी लेवल है। अब मान लीजिए अगर कल के दिन सेंसेक्स यहाँ पर फ्लैट खुलने के बाद इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, जो कि लेवल है तिरसठ हजार का, तब आप लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा बासठ हजार सात सौ अस्सी का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन सेंसेक्स यहाँ पर गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है तिरसठ हजार का, तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर आप लोगों को क्या करना होगा, यहाँ पर करना होगा वेट। गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और बियरिश कैंडल के अंदर आप लोगों को स्ट्रेंथ दिखाई दे देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं। ध्यान में रहे अगर कल के दिन सेंसेक्स इस जोन के अंदर ओपनिंग लेती है, जो कि जोन है तिरसठ हजार पाँच सौ तीस से लेकर के तिरसठ हजार तक का जो ये जोन है, ये क्या है, ये पूरा का पूरा ट्रैप जोन है। इस जोन के अंदर आप लोगों को कॉल और पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है, नहीं तो आप लोग यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंस सकते हो। तो आशा करता हूं बैंक निफ्टी, निफ्टी फिफ्टी और सेंसेक्स की सारे लेवल आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।